हाई फ्रेंड्स, आयत मैं यहां आपको हस्त रेखा शास्त्र के अनुसार, अनामिका उंगली और उसके नीचे जो सूरे परवत होता है, उसकी जानगारी दे रही हूँ, यह जो सबसे हाथ की सबसे छोटी उंगली है, इस उंगली के साथ की जो उंगली है, इसे अनामिका उं सूरे परवत कहा जाता है, असल में इस उंगली को सूरे उंगली भी बोल देते हैं कहीं लोग क्योंकि यह अपओलो रंग है और इसे यहां देहने वाली बात है, कि यह उंगली अकेली ऐसी है, जो वैक्ति को प्रसिद्धी देती है, बुद्धी मता देती है और कुछ भी जिसनात्मक काम जैसे कोई ऐसा डिजाइंग काम करने के लिए शम्ता जो है वो इस उंगली से पताचल सकती है। अगर ये उंगली आपकी थोड़ी लंबी है या यूं कहेंगे कि जो तरजनी उंगली है जो अंगुठी के साथ के उंगली है उसे तरजनी उंगली कहते हैं उस तरजनी उंगली से थोड़ी लंबी है तो ऐसा व्यक्ति किसी भी काम को करने के लिए जो जोखिम है वो उठाने नियुए लगी पदो खोड़ सहनता रखता है कि हर काम को चाहे फैशन से रिलेटर हो फिल्म से रिलेटर हो नियुक्त आफी फ्यूत का यह उसे बहुत ही अच्छे तरीजें से खर सकता है और जिनकी ये अनामिका उंगली तरजनी उंगली से छोटी होती है ये लोग अपनी सिती से संतोष होते हैं इन्हें अधिक नाम या प्रसिद्धी की इच्छा नहीं होती और ऐसा बहुत कम होता है कि तरजनी उंगली से छोटी अनामिका उंगली ये बहुत कम हातों में होती है अब इस उंगली के जड़ में जड़ है यहाँ इसे सूरे परवत कहा जाता है ये अगर किसी का सूरे परवत उबरा हुआ हो तो ऐसा वेक्ति कोई भी काम करेगा तो उसे उसमें सफलता ही मिलनी है और अगर उसे सफलता के थोड़ा सा नहीं मिल रही तो वो इस अपने आप में काबिल होता है कि वो सफलता को पा लेता है ये वेक्ति यश मिल जाता है परतिष्टा भी जाता है परिश्रम करने में और ये पीछे नहीं हरता है इसकी इतनी कुशाग बुद्धी होती है कि इस जीवन में हर तरह से हर तरह की भोति और वेवसाइक्स जो शेत्र है वहां सफल होता है ये धार्मिक होता है पर तो धर्म के लिए अंधा नहीं होता अपनी योग्यता और अयोग्यता को अच्छी से जानता है सूर्य परवत है उसकी जानकारी दी है उमीर है ये आपको लाब देगी आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट और है कि प्लीज सब्सक्राइब को बटन करें क्लिक करें और साथ में वीडियो शेर करें लाइक करें थेंक यू